Hello everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम लोग जो जियोग्राफी की हमारी टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज़ चल रही है, जियोग्राफी से स्टार्ट किया है, उसका जो सिक्स नंबर का टेस्ट है वो कवर करेंगे। यानी कि टॉपिक है सिक्स नंबर का हिमालयी नदियों का अपवाह तंत्र। ऑलराइट, बाकी इससे पहले जो टॉपिक डल चुके हैं अगर आप उनको देखते हुए आ रहे हो तो इसमें इंटरेस्ट आएगा, अदरवाइज़ नहीं आएगा। ठीक है, तो वो भी देख लीजिए। <clears throat> स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। हिमालयी नदी अपवाह तंत्र में कितनी नदियों का अपवाह तंत्र शामिल है? ऑप्शंस हैं वन टू थ्री फोर। ठीक है, तो तीन नदियों का अपवाह तंत्र शामिल है। Option number C is correct. हिमालयी नदी अपवाह तंत्र में मुख्यतः तीन नदियों का अपवाह तंत्र शामिल है और ये तीनों ही नदी तंत्र जो है मैं कवर कर चुकी हूँ स्पेशल टॉपिक में, सिंधु नदी तंत्र, गंगा नदी तंत्र और ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र। ठीक है, तो देख लीजिएगा। सिंधु नदी कहाँ से निकलती है? ऑप्शंस हैं पेंगोंग झील से, जेमू ग्लेशियर से, डल झील से या फिर मानसरोवर झील से। ये निकलती है मानसरोवर झील से। Option number D is correct. Sindhu नदी मानसरोवर झील या फिर चेमा युंगडुंग ग्लेशियर से निकलती है तथा जम्मू कश्मीर में लद्दाख व जास्कर श्रेणी के बीच बहते हुए, ये कई बार पूछा जाता है, बहते हुए पाकिस्तान में चली जाती है। सिंधु नदी का मुहाना अरब सागर में है। नेक्स्ट है, ये क्वेश्चंस मैप के साथ मतलब सही बैठता है हिसाब, मैप देखा हुआ है अच्छे तरीके से तो तो ठीक है, अदरवाइज़ कोई फ़ायदा नहीं है क्वेश्चन लगाने का। सिंधु नदी किसके सहारे एक गहरे गॉर्ज का निर्माण करती है? ऑप्शंस हैं गिलगित के सहारे, सियाचिन के सहारे, जम्मू के सॉरी जम्मू के सहारे या फिर श्रीनगर के सहारे। So correct answer is Gilgit के सहारे। Option number A is correct. Sindhu नदी गिलगित के सहारे गॉर्ज का निर्माण करती है, जिसे हम सिंधु गॉर्ज के नाम से जानते हैं। सारे ही क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं। यहीं से सिंधु नदी पाकिस्तान में प्रवेश कर लेती है। सिंधु नदी भारत के केवल किस जनपद में प्रवाहित होती है? ऑप्शन हैं लद्दाख, लेह, श्रीनगर या फिर जम्मू। तो यह केवल लेह में जो है प्रवाहित होती है, यानी बहती है। Option number B is correct. Sindhu नदी भारत के केवल लेह जनपद में प्रवाहित होती है। लेह सिंधु नदी के दाएं तट पर अवस्थित है। Guys literally I am telling you, बहुत बार पूछा गया है ये क्वेश्चन और लोग कंफ्यूज जाते हैं। याद रखिएगा बाएं तट सॉरी दाएं तट पर है। ठीक है, नेक्स्ट है, <clears throat> निम्नलिखित में से कौन सिंधु की सहायक नदी है? ऑप्शंस हैं श्योक, गिलगित, सिगार या फिर उपयुक्त सभी। तो ये तीनों ही गिलगित सॉरी सिंधु की सहायक नदियां हैं। Option number D is correct.
ठीक है। श्योक, गिलगित, शिगार, काबुल, जास्कर, झेलम, चेनाब, रावी, व्यास, सतलज आदि सिंधु की सहायक नदियां हैं, जिनमें से जो इम्पोर्टेंट है पूछी जाती हैं वो हैं झेलम, चेनाब, रावी, व्यास, सतलज। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बाकी ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट है, सिंधु नदी तंत्र की कितनी नदियां पंजाब में बहती हैं? ऑप्शंस हैं दो, तीन, चार या फिर पाँच। तो पंजाब में बहने वाली नदियां जो हैं वो पाँच हैं। Option number D is correct. कौन सी कौन सी हैं देख लेते हैं, वही हैं जो अभी मैंने आपको बताया था कि ये इंपॉर्टेंट है। सिंधु नदी तंत्र की पांच नदियाँ जिनको पंच नद भी बोला जाता है, जैसे कि झेलम, चेनाब, रावी, व्यास, सतलज। ठीक है, ये हैं और इनका सीक्वेंस भी यही है इस तरीके से। ठीक है, नेक्स्ट है, सिंधु नदी तंत्र की पंजाब में बहने वाली पांच नदियों नदियां पाकिस्तान के किस स्थान पर सम्मिलित रूप से अपना जल गिराती हैं? ऑप्शंस हैं फरीदकोट, मिठानकोट, सियालकोट या फिर राजकोट। तो यह मिठानकोट में गिराती हैं। इजी सा ही क्वेश्चन है। Option number B is correct. Sindhu नदी तंत्र की पंजाब में बहने वाली पांच नदियां सम्मिलित रूप से सिंधु के बाएं तट पर पाकिस्तान के मिठानकोट में अपना जल गिराती हैं। नेक्स्ट है, सिंधु जल समझौता कब हुआ था? 1950, 1955, 1960 या फिर 1965। 1960 में हुआ था। Option number C is correct. Sindhu जल समझौता 19 सितंबर 1960 को तत्कालीन भारतीय प्रधानमंत्री श्री जवाहरलाल नेहरू तथा तत्कालीन पाकिस्तानी राष्ट्रपति अयूब खान के द्वारा स्वीकार किया गया था। नेक्स्ट है, कौन भारत में बहने वाली दूसरी सबसे लंबी नदी है? गंगा, सिंधु, ब्रह्मपुत्र या फिर यमुना। तो दूसरी सबसे लंबी नदी पूछी गई है, वो है Sindhu. Option number B is correct. Sindhu Brahmaputra के बाद भारत में बहने वाली सबसे लंबी नदी है। सबसे पहली कौन सी है? सबसे लंबी ब्रह्मपुत्र, उसके बाद सिंधु। सिंधु नदी की कुल लंबाई 2880 किलोमीटर है, किंतु भारत में इसकी लंबाई 1114 किलोमीटर है। ठीक है, ब्रह्मपुत्र नदी की लंबाई कितनी है? टोटल लंबाई पूछी गई है। 2900 किलोमीटर, तीस यानी सॉरी तीन हज़ार किलोमीटर, इकतीस सौ किलोमीटर या फिर बत्तीस सौ किलोमीटर। तो इसकी टोटल जो लंबाई है उनतीस सौ किलोमीटर है। Option number A is correct. यहाँ नदियों की लंबाई दी गई है, बाकी की भी, क्योंकि कई बार कंपेयर करने के लिए आ जाता है तो पता होना चाहिए। ब्रह्मपुत्र की उनतीस सौ किलोमीटर है, सिंधु की अट्ठाईस सौ अस्सी किलोमीटर है, गंगा की पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर है, सतलज की पंद्रह सौ किलोमीटर है। बात करें गोदावरी की तो चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है, यमुना की तेरह सौ पिचासी किलोमीटर है। कौन सी नदी हिमालय क्षेत्र में विसर्पण करती है? विसर्पण लाइक this, ठीक है, तो झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, रावी या फिर सतलज, कौन सी नदी हिमालय क्षेत्र में विसर्पण करती है? तो झेलम है, ऑप्शन नंबर ए। कई बार बता चुकी हूँ, कई बार। झेलम नदी जम्मू कश्मीर में वेरी नाग के समीप शेषनाग झील से निकलकर श्रीनगर होते हुए वुलर झील में मिल जाती है। यह नदी हिमालय क्षेत्र में विसर्पण करती है। Guys I am telling you, एक एक फैक्ट इंपॉर्टेंट है, कहाँ से निकलती है, किस में मिलती है, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। ठीक है, कहाँ विसर्पण बनाती है, सारी चीज़ें। नेक्स्ट है, श्रीनगर किस नदी के तट पर बसा हुआ है? ऑप्शन हैं झेलम, चेनाब, रावी या सतलज। श्रीनगर बसा हुआ है झेलम के तट पर, option number A is correct. ठीक है, इसका एक्सप्लेनेशन देख लें एक बार। श्रीनगर झेलम नदी के तट पर बसा हुआ है। झेलम अनंतनाग से बारामूला तक नौकागम्य है। नेक्स्ट है, किस नदी को हिमाचल प्रदेश में चंद्रभागा नाम से जाना जाता है? ऑप्शन हैं झेलम, चेनाब, रावी, रावी या सतलज। तो चंद्रभागा के नाम से चेनाब को जाना जाता है। Option number B is correct. Chenab नदी हिमाचल प्रदेश में बारालाचा ला दर्रे के पास से निकलती है। यह सिंधु की विशालतम सहायक नदी है। हिमाचल प्रदेश में इसे चंद्रभागा के नाम से जाना जाता है। कहाँ जाना जाता है ये भी याद रखिएगा। रावी व व्यास दोनों नदियाँ किस दर्रे के समीप से निकलती हैं? ऑप्शन है शियांग, तमांग, रोहतांग या फिर बारालाचाला। ठीक है, दर्रे, झील, पठार, पर्वत और ये क्या बोलते हैं बाघ रिजर्व, ये सारे टॉपिक हो चुके हैं, स्पेशल टॉपिक वाली प्लेलिस्ट में है। वेल, वापस से क्वेश्चन पर आते हैं। सो करेक्ट आंसर जो है वह रोहतांग है, option number C is correct. Ravi व व्यास दोनों नदियां रोहतांग दर्रे के समीप से निकलकर पाकिस्तान न जाकर पंजाब के कपूरथला में हरिके नामक स्थान पर सतलुज में मिल जाती हैं। ठीक है, नेक्स्ट है सिंधु नदी तंत्र कौन सी नदी, नदी तंत्र की कौन सी नदी पंजाब में ही सतलज में मिल जाती है? ऑप्शन हैं झेलम, चेनाब, रावी व व्यास या फिर Zanskar. Okay, so correct answer है रावी व Beas, option number C is correct. Ravi व व्यास सिंधु तंत्र की एकमात्र नदी है जो पंजाब में ही सतलज में मिल जाती हैं। रावी नदी किस घाटी में प्रवाहित होती है? कुल्लू, चंबा, मरखा या जुकू? तो यह प्रवाहित होती है चंबा घाटी में, option number B is correct. ठीक है, रावी नदी चंबा घाटी में प्रवाहित होती है जबकि व्यास नदी कुल्लू घाटी में प्रवाहित होती है। सतलज नदी का उद्गम कहाँ से होता है, यानी वह कहाँ से निकलती है? पेंगोंग झील से, जेमू ग्लेशियर से, राकसताल झील से या फिर मानसरोवर झील से? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इजी भी है साथ ही साथ है आपका ये। राकसताल झील से निकलती है, option number C is correct. Sutlej Tibet पठार की राकसताल झील से निकलती है, वह शिपकीला दर्रे से होकर भारत में प्रवेश करती है। भारत में कहाँ से प्रवेश करती है? शिपकीला दर्रे से। यह हिमाचल प्रदेश व पंजाब होते हुए पाकिस्तान चली जाती है। ठीक है, भारत में सबसे बड़ा जलग्रहण क्षेत्र किस नदी का है? गंगा, सिंधु, ब्रह्मपुत्र या यमुना? गंगा का ही है, option number A is correct.
भारत में सबसे बड़ा जलग्रहण क्षेत्र गंगा नदी का है। गंगा नदी तंत्र भारत का सबसे बड़ा नदी तंत्र है। ठीक है, एक ही बात है कहने को तो, जलग्रहण क्षेत्र यानी कि जितनी भी नदियाँ आ रही हैं कहाँ कहाँ से वो जलग्रहण कर रही है, जितनी भी सहायक नदियाँ हैं, तंत्र भी उसी को बोलते हैं, जितनी भी नदियाँ उसकी सहायक होती हैं, पूरा वो जाल टाइप से जो होता है तो वो भी नदी तंत्र ही कहलाएगा। ठीक है, गंगा का निर्माण उत्तराखंड के किस स्थान पर दो धाराओं के मिलने से होता है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अ, गंगा का निर्माण उत्तराखंड के किस स्थान पर, ओके तो स्थान पूछा है कि कहाँ पर दो धाराएं मिलती हैं जब इनका निर्माण होता है गंगा का। सोनप्रयाग, कर्णप्रयाग, देवप्रयाग या विष्णुप्रयाग। ठीक है, तो ये होता है देवप्रयाग में, option number C is correct. Ganga नदी सॉरी गंगा का निर्माण उत्तराखंड के देवप्रयाग में दो धाराओं के मिलने से होता है, और वह दो धाराएं कौन सी कौन सी हैं? भा-, भागीरथी व अलकनंदा। भागीरथी गंगोत्री से निकलती है, अलकनंदा सतोपंथ ग्लेशियर से निकलती है। ठीक है, बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर किस नदी के तट पर है? ऑप्शंस हैं अलकनंदा, भागीरथी, भीलांगना या फिर Ganga. Correct answer is Alaknanda, option number A is correct. Okay, so इसका एक्सप्लेनेशन एक बार देख लें। बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर अलकनंदा नदी के तट पर स्थित है। धौली गंगा तथा विष्णु प्रयाग एक दूसरे से विष्णु प्रयाग में मिलकर अलकनंदा नदी का निर्माण करती हैं। गाइस ये थोड़े से क्रिटिकल हैं कि धौली गंगा, अलकनंदा, विष्णु प्रयाग, देवप्रयाग कौन सी कहाँ मिल रही है, थोड़े से क्रिटिकल है, रटने पड़ेंगे बहुत अच्छे से मैप के थ्रू। किस स्थान पर अलकनंदा से मंदाकिनी नदी आकर मिलती है? रुद्रप्रयाग, कर्णप्रयाग, देवप्रयाग या Vishnuprayag? Correct answer is Rudraprayag, option number A is correct. Rudraprayag में अलकनंदा से मंदाकिनी नदी आकर मिलती है, कर्णप्रयाग में अलकनंदा से पिंडार नदी आकर मिलती है। ठीक है, नेक्स्ट है, गंगा नदी कितने राज्यों से होकर बहती है? तीन, चार, पाँच या छः? करेक्ट आंसर क्या है? पाँच, option number C is correct. Ganga नदी पांच राज्यों से, जिनके नाम है उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड व पश्चिम बंगाल से होकर बहती है। राज्यों के नाम याद रखिएगा, मैप में भी देख लीजिएगा। उसके बाद उत्तर प्रदेश में कहाँ कहाँ से होकर बहती है ये चीज़ आप बाद में देख लीजिएगा। गंगा नदी की सर्वाधिक लंबाई किस प्रदेश में पाई जाती है? ऑप्शन हैं उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार या Jharkhand. Correct answer is Uttar Pradesh, option number B is correct. Ganga की सर्वाधिक लंबाई उत्तर प्रदेश व सबसे कम की बात करें तो वो झारखंड में पाई जाती है। दोनों याद रखनी है आप लोगों को, ठीक है, कुछ भी पूछा जा सक-, जा सकता है वहाँ पे। किस वर्ष गंगा को राष्ट्रीय गंगा का दर्जा दिया गया था? राष्ट्रीय नदी का दर्जा दिया गया था, मैं राष्ट्रीय गंगा बोल रही हूँ उसको, सॉरी। सन 2000 में, सन 2005 में, सन 2008 में या फिर सन 2010 में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, हर किसी पे इंपॉर्टेंट बोलना भी अच्छी बात नहीं है ना। चलिए कोई बात नहीं, आगे से नहीं बोलूँगी मैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा तब बोलूँगी। So correct answer is 2008, option number C is correct. Okay, 2008 में गंगा को राष्ट्रीय नदी का दर्जा दिया गया था। गंगा नदी के किनारे बसा सबसे बड़ा शहर कौन सा है बताइए? पटना, हरिद्वार, उन्नाव या कानपुर? कौन सा शहर है? कानपुर ही तो है। Option number D is correct. Ganga नदी के किनारे बसा हुआ सबसे बड़ा शहर कानपुर है। सर्वप्रथम किस स्थान पर गंगा पर्वतीय भाग से निकलकर मैदानी भाग में प्रवेश करती है? ऑप्शन है पटना, हरिद्वार, बरेली या फिर Saharanpur. Okay, so correct answer is Saharanpur, option number D. Saharanpur है? नहीं नहीं, हरिद्वार है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। मैं सहारनपुर क्यों बोल रही हूँ? सर्वप्रथम हरिद्वार में गंगा पर्वतीय भाग से निकलकर मैदानी भाग में प्रवेश करती है। गंगा नदी पश्चिम बंगाल में किस स्थान पर बांग्लादेश में प्रवेश करती है? ओके, सो 24 परगना में, हुगली में, मिद-, मिदनापुर में या फिर फरक्का में? करेक्ट आंसर is Farakka में प्रवेश करती है। Option number C is correct. Ganga नदी पश्चिम बंगाल में फरक्का नामक स्थान पर बांग्लादेश में प्रवेश करती है। नेक्स्ट है, पश्चिम बंगाल से रिलेटेड क्वेश्चन है। पश्चिम बंगाल में गंगा नदी वितरकाओं में बट जाती है, कितनी वितरकाओं में? दो, तीन, चार या पाँच? ये बट जाती है चार वितरकाओं में। Option number C is correct. Paschim Bengal में गंगा दो वितरिकाओं भागीरथी तथा हुगली में बट जाती है। एक सेकेंड, मैंने आंसर क्या बताया था? ऑप्शन नंबर सी है। एक सेकेंड देखते हैं पहले दोबारा से। पश्चिम बंगाल में गंगा नदी कितनी वितरिकाओं में बढ़ जाती है? तो करेक्ट आंसर तो इसका चार है, पढ़ लेते हैं पहले पूरा। पश्चिम बंगाल में गंगा दो वितरिकाओं में भागीरथी तथा हुगली में बढ़ जाती है। बांग्लादेश, भागीरथी जो है वह बांग्लादेश में चली जाती है और तथा हुगली दक्षिण में बहते हुए बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिराती है। करेक्ट आंसर दो है, यानी ऑप्शन नंबर ए, वो गलती से डल गया वहाँ पे। गंगा बांग्लादेश पहुंचकर किस नाम से जानी जाती है? बराक, मेघना, पद्मा या फिर तीस्ता? ये जानी जाती है पद्मा के नाम से। Option number C is correct. <clears throat> Ganga Bangladesh पहुंचकर पद्मा के नाम से जानी जाती है। पद्मा तथा ब्रह्मपुत्र मिलने पर संयुक्त धारा पद्मा ही कहलाती है, पद्मा ही रहती है। लेकिन जब बराक यानी कि मेघना नदी पद्मा में आकर मिलती है तब इसका नाम मेघना हो जाता है और मेघना ही बंगाल की खाड़ी में गिरती है। नेक्स्ट है, सुंदरवन का डेल्टा किस नदी द्वारा निर्मित है? ऑप्शंस हैं गंगा, ब्रह्मपुत्र या फिर दोनों या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो सुंदरवन का डेल्टा जो है वह दोनों नदियों के द्वारा बनाया गया। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा।
गंगा एक, गंगा तथा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है। इसका दो तिहाई भाग बांग्लादेश तथा शेष भाग भारत में आता है। यहाँ सुंदरी नामक वृक्ष की अधिकता के कारण इसे सुंदरबन का डेल्टा कहा जाता है। गंगा की सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? गोमती, महानंदा, यमुना या चंबल? तो गंगा की सबसे लंबी सहायक नदी जो है वो यमुना ही है। Option number C is correct. Yamuna की सबसे लंबी गलत लिख दिया है यहाँ पर, सही है ये। इसमें दे रखा है कि यमुना गंगा की सबसे लंबी सहायक नदी है, यहाँ पर कॉमा होना चाहिए ताकि ये अलग दिखे, ठीक है। यह उत्तराखंड में गंगोत्री ग्लेशियर, यमुनोत्री ग्लेशियर की बंदरपूंछ चोटी से निकलकर प्रयागराज में गंगा में, गंगा से मिल जाती है। नेक्स्ट है, कौन गंगा की एकमात्र सहायक नदी है जो हिमालय से निकलकर दाएँ तट पर आकर मिलती है? ऑप्शन हैं गोमती, महानंदा, यमुना या फिर चंबल, ठीक है। सो करेक्ट आंसर फिर से यमुना ही है, option number C is correct. Okay, Ganga की सहायक नदियों में से यमुना एकमात्र ऐसी नदी है जो कि हिमालय से निकलकर दाएँ तट पर आकर मिलती है। वैसे दाएँ तट पर बहुत सी नदियाँ मिलती हैं, लेकिन यहाँ खास बात यह है कि ये हिमालय से निकलती है लेकिन मिलती फिर दाएँ तट से है, ठीक है। तो ये इसकी एक खास बात है। नेक्स्ट है, कौन सी श्रेणी यमुना और सोन के मध्य जल विभाजक का कार्य करती है? ठीक है, तो ऑप्शंस हैं कैमूर, भांडेर, अजंता या फिर महेंद्रगिरी। करेक्ट आंसर जो है वो है Kaimur, option number A is correct. Yamuna sorry Kaimur श्रेणी यमुना और सोन के मध्य जल विभाजक का कार्य करती है। नेक्स्ट है, चंबल, सिंध, बेतवा, केन आदि नदियां कहाँ से निकलती हैं? अमरकंटक चोटी से, मालवा का पठार से, दक्कन का पठार से या फिर गुरु शिखर पर्वत से। चंबल, सिंध, बेतवा और केन की बात हो रही है यहाँ पे, तो ये नदियाँ निकलती हैं मालवा का पठार से, यानी कि option number B is correct. Chambal, Sindh, Betwa, Ken Malwa के पठार से निकलती हैं। ये गंगा की सहायक नदी है, लेकिन यह अपना जल गंगा सीधा गंगा गंगा में न गिराकर यमुना नदी में गिराती हैं, राइट। तो यमुना के सहारे ये मिलती हैं। नेक्स्ट है, सोन नदी का उद्गम कहाँ से होता है? अमरकंटक से या फिर मालवा का पठार से, दक्कन के पठार से या फिर गुरु शिखर से। तो सोन नदी का उद्गम होता है अमरकंटक चोटी से, option number A is correct. Son नदी सोन अमरकंटक चोटी से निकलकर पटना के पास गंगा मिलती है। टोंस नदी किस स्थान के पास से निकलती है? ऑप्शंस हैं पटना, हरिद्वार, प्रयागराज या फिर Kanpur. Correct answer is Prayagraj, option number C is correct. Okay, सो टोंस नदी प्रयागराज के पास गंगा नदी में मिलती है। नेक्स्ट है, रामगंगा किस स्थान के पास गंगा में मिल जाती है? कन्नौज, हरिद्वार, प्रयागराज या फिर कानपुर। सो करेक्ट आंसर है Kannauj, option number A is correct. Ramganga नदी नैनीताल के निकट से निकलती है, यह कन्नौज के पास गंगा में मिल जाती है। निकलती कहाँ से ये भी याद रखिएगा। कौन सी गंगा नदी की एकमात्र सहायक नदी है जो मैदानी भाग से निकलती है? ऑप्शन हैं घाघरा, गंडक, कोसी या Gomti. Correct answer is Gomti, option number D is correct. Gomti Ganga की एकमात्र सहायक नदी है जो मैदानी भाग से निकलती है। इसका उद्गम पीलीभीत जिले में स्थित फुलर झील से होता है। इंपॉर्टेंट पार्ट है ये, ठीक है। उद्गम कहाँ से होता है? निम्नलिखित में से कौन गोमती नदी के तट पर बसे हुए हैं? ओके, लखनऊ, जौनपुर या फिर दोनों या फिर फैजाबाद केवल। तो वो है, दोनों ही हैं, लखनऊ भी है और जौनपुर भी है, जो कि गोमती नदी के तट पर बसे हैं। Option number C is correct. Lucknow व जौनपुर गोमती नदी के तट पर बसे हुए हैं। घाघरा नदी किस ग्लेशियर से निकलती है? नुब्रा, वीएफओ, व्याफो या फिर बोल बालतोरा, मापचा चुंग। यह मापचा चुंग से निकलती है। Option number D is correct. Ghaghara नदी तिब्बत पठार के समीप मानसरोवर झील के निकट अच्छा चुंग ग्लेशियर से निकलती है, ठीक है। बिहार में छपरा के पास गंगा में, गंगा से मिल जाती हैं। उसके बाद नेक्स्ट है, गंडक को नेपाल में किस नाम से जानते हैं? ऑप्शंस हैं शाली, शालिग्राम, नारायणी, दोनों या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो गंडक को दोनों नामों से जाना जाता है, शालिग्राम के नाम से भी और नारायणी के नाम से भी। गंडक को नेपाल में शालिग्राम या नारायणी नदी भी कहते हैं। यह नेपाल हिमालय से निकलती है, वो पटना के पास गंगा में मिल जाती है। नेक्स्ट है, किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? Very important question and easy, बहुत ज़्यादा ईजी है ये, सबको पता है, कोसी नदी को कहा जाता है। Option number C is correct, ठीक है। कोसी नेपाल के गोसाईनाथ चोटी से निकलकर बिहार में बहती है। इसको बिहार का शोक भी कहा जाता है क्योंकि यह नदी बिहार में रास्ता बदलकर बाढ़ लाती है। कौन सी नदी गंगा से बाएं तट पर मिलने वाली सबसे पूर्वी तथा अंतिम नदी है? रिपीटेड क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन है, पता होना चाहिए आंसर क्या है। घाघरा, गंडक, कोसी या फिर Mahananda. Option number D is correct. Mahananda नदी गंगा से बाएँ तट पर मिलने वाली सबसे पूर्वी तथा अंतिम नदी है। इसका उद्गम पश्चिम बंगाल में दार्जिलिंग की पहाड़ी से होता है। नेक्स्ट है, ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम किस ग्लेशियर से होता है? Chemayungdung glacier, Biafo glacier, Baltoro glacier या फिर मापचाचुंग ग्लेशियर। करेक्ट आंसर क्या है? चेमायुंगडुंग ग्लेशियर से। Option number A is correct. Brahmaputra नदी तिब्बत के मानसरोवर झील के पास चेमायुंगडुंग ग्लेशियर से निकलकर हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी नामचा बरवा के समीप से यू टर्न लेकर अरुणाचल प्रदेश में प्रदेश प्रवेश करती है। ठीक है, नेक्स्ट है आप लोगों का क्वेश्चन, ब्रह्मपुत्र नदी को अरुणाचल प्रदेश में किस नाम से जाना जाता है? सांगपो, दिहांग, यमुना या फिर बराक। गाइस ये जमुना है, यमुना नहीं है। ओके, डिफरेंस दोनों में। तो यहाँ पे वैसे दिहांग नाम से जाना जाता है। Option number B is correct. देखिए अब कहाँ कहाँ पर किस किस नाम से जाना जाता है वो आपको बता दिया गया। तिब्बत में सांगपो के नाम से, अरुणाचल प्रदेश में दिहांग या सियांग के नाम से, असम में ब्रह्मपुत्र के नाम से और बांग्लादेश में जय जमुना के नाम से। ब्रह्मपुत्र नदी ने वृहद हिमालय को काटकर किस गॉर्ज का निर्माण किया है? सांगपो गॉर्ज का, दिहांग गॉर्ज का, सियांग गॉर्ज का या फिर उपरोक्त में से किसी भी गॉर्ज का नहीं किया? किया है क्यों नहीं किया? दिहांग गॉर्ज का किया। Option number B is correct. Brahmaputra नदी ने वृहद हिमालय को काटकर एक गहरे गॉर्ज का निर्माण करती है जिससे दिहांग गॉर्ज कहते हैं। किस नदी में भारत का एकमात्र नदी जिला अवस्थित है? ऑप्शंस है गंगा, सिंधु, ब्रह्मपुत्र या यमुना। आंसर है आपका Brahmaputra. Option number C is correct. Okay, हाँ, तो ब्रह्मपुत्र में माजुली विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है तथा यह भारत का एकमात्र नदी जिला भी है। असम में ब्रह्मपुत्र सदिया से धुबरी तक रैंप घाटी में बहती है। ब्रह्मपुत्र के बारे में बात हो रही है। ये माजुली द्वीप के बारे में बहुत बार पूछा गया है तो याद रखिएगा इसको, ठीक है। किस नदी पर है? कौन सी नदी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है इसमें से? दिबांग, लोहित, धनसिरी या फिर उपरोक्त सभी, सारी ही हैं ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियाँ, तो इंपॉर्टेंट है। Option number B is correct. Brahmaputra की सहायक नदियों के नाम दिए गए हैं दिबांग, लोहित, धनसिरी। इसके अलावा सुबनसिरी, जिया, जिया भरेली क्या नाम है, पगला दिया और मानसा, मानस और तीस्ता, जिया भरेली, पगला दिया, ठीक है। नेक्स्ट ये मनस, मानस और तीस्ता भी हैं, याद रखिएगा सारे नाम पूछे नहीं जाते, बट ये इसमें से इंपॉर्टेंट पता है कौन? सुबनसिरी है, मानस और तीस्ता भी हैं, और ये दिबांग, लोहित और धनसिरी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछी जाती है, दोनों पूछे नहीं जाते कभी। ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी मानस किस देश से निकलती है? किस देश से निकलती है? चीन, भूटान, नेपाल या Myanmar? Okay, so correct answer is Bhutan. Option number B is correct.
मानस नदी भूटान से निकलती है। तीस्ता नदी का उद्गम किस राज्य से होता है? बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम या फिर असम। तो इसका उद्गम होता है आपका सिक्किम से, यानी कि option number C is correct. Okay, next है, तीस्ता नदी सिक्किम के जेमो ग्लेशियर से निकलती है तथा बांग्लादेश में जमुना से मिल जाती है। तीस्ता नदी जल विवाद भारत व बांग्लादेश के मध्य हुआ था। अगर पूछ लिया जाता है बाई चांस तो याद रखना कि तीस्ता नदी जल विवाद किसके मध्य हुआ था, तो भारत और बांग्लादेश के मध्य। ऑलराइट, निम्नलिखित में से कौन सी पूर्ववर्ती नदी नहीं है? सिंधु, सतलज, ब्रह्मपुत्र या Ganga? Tell me the answer. Sutlej, option number B is नहीं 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 गंगा है, option number D is correct. Sindhu, Sutlej तथा ब्रह्मपुत्र पूर्ववर्ती नदियां हैं, जबकि गंगा पूर्ववर्ती नहीं है। पूर्ववर्ती नदियां वे होती हैं, वे हैं जो हिमालय की उत्पत्ति से पूर्व भी मानसरोवर झील से निकलकर टेथिस सागर में अपना जल गिराती थीं। नेक्स्ट है, शिपकिला गॉर्ज का निर्माण किस नदी द्वारा किया जाता है? ऑप्शन है सिंधु, सतलज, ब्रह्मपुत्र या Ganga. So correct answer is Sutlej, option number B is correct. Okay, Shipki La gorge का निर्माण सतलज नदी द्वारा हिमाचल प्रदेश में किया जाता है। कहाँ पर किया जाता है ये चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए, ठीक है। हिमालय पार की नदी है ब्रह्मपुत्र, सिंधु, सतलज या फिर उपरोक्त सभी। हालांकि आप लोगों को आंसर दिख ही गया है वैसे तो, है ना। डी सारी हैं। ब्रह्मपुत्र, सिंधु व सतलज, सिंधु व सतलज हिमालय पार की नदियां हैं, ये हिमालय से पहले वहाँ बहती थी, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत में यर क्या है, भारत में यरलुंग जंगबो नदी को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन हैं आपके ब्रह्मपुत्र, सिंधु, सतलज या फिर चिनाब। ब्रह्मपुत्र के नाम से, option number A is correct. Bharat में यरलुंग जंगबो नदी को ब्रह्मपुत्र के नाम से जाना जाता है। कालिंदी नदी का दूसरा नाम क्या है? ऑप्शंस हैं आपके ब्रह्मपुत्र है, सिंधु है या फिर यमुना है या फिर चिनाब है। तो वो जो जिसको कालिंद मतलब कालिंदी नदी का दूसरा नाम जो है वो यमुना ही है। C is correct. Bharat और नेपाल के मध्य कौन सी नदी सीमा बनाती है? रामगंगा, ब्रह्मपुत्र, काली या फिर तीस्ता। ये तो आप लोगों को पता होगा, काली नदी है, option number C is correct. Teesta मतलब आगे आना। भारत और नेपाल के मध्य नदी मध्य काली नदी जो है वह सीमा बनाती है। 56 क्वेश्चन बने थे इस टॉपिक से। कौन से टॉपिक से? जिसका नाम है हिमालयी नदियों का अपवाह तंत्र, सिक्स नंबर का टॉपिक है ये। दूसरी चीज़, अगर आप लोगों को पीडीएफ की नीड है तो आप इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हो, या फिर साइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लोग वहाँ से साइट पर विजिट कर सकते हो। बाकी जितने भी कोर्सेज हैं उनकी सारी जानकारी वहाँ पर आप लोगों को मिल सकती है। सो ठीक है, देख लीजिएगा। पिछले टॉपिक अगर देखते हुए आ रहे हो तो, तो ठीक है, अगर डायरेक्ट ही वाला टॉपिक देखते हो तो इंटरेस्ट नहीं आएगा और आप लोगों का प्रॉफिट भी नहीं है कोई, ठीक है। तो thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना और दूसरों का। Bye bye, take care.